Hello Friends, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज पुरानी शर्ट का यूज़ करूंगी और थोड़ी सी ये डिज़ाइनर शर्ट है। आर्म होल के पास छोटा सा होल हो गया है, मतलब फट सी गई है, सिलाई नहीं खुली है, तो इसको आप रीयूज़ ही कर लेते हो, कलर भी थोड़ा सा फेड हो गया है। तो इससे बनाएंगे मीडियम साइज़ का Storage Bag. तो मैं यहाँ चौक से निशान लगा ले रही हूँ, आप ना यहाँ से कट कर लीजिएगा, आपके पास कैसी भी शर्ट हो यहाँ से निशान लगा लीजिए। आप इसको बिल्कुल बराबर से कट कर लीजिए ताकि जितना चौड़ा पीस मिलेगा हमें कपड़े का उतना बैग हमारा अच्छा बनेगा। तो पहले ऐसे कट कर लीजिए, इसीलिए मैंने देखिए अंदर से कट नहीं किया है, यहाँ कॉलर के पास से बिल्कुल बराबर से कट कर लीजिए। और इस शर्ट में ना पॉकेट नहीं लगी थी, अगर आपकी शर्ट में पॉकेट लगी हो तो उसको बिल्कुल फिनिशिंग से रिमूव कर लीजिएगा सिलाई खोल के। बटन को मैंने ऐसे खोल लिया है, देखिए जो ब्लू वाला पार्ट है वो हमारा बैक साइड है।
और जो
चौक से निशान लगा के कट किया था वो ऊपर साइड खुला हुआ है। देखिए इस तरीके से करते हुए पूरे पर एक बार एक बराबर से सिलाई लगा लीजिए। तो जितना कपड़ा हमें मिलेगा उतना अच्छा बैग बनेगा। तो इसलिए ये सारा थोड़ा सा तामझाम हो रहा है, बाकी आपको कपड़ा जितना मिल सके रेक्टेंगल पीस निकाल लीजिए शर्ट से। अब क्या करना है, जो ये बटन पट्टी है ना इसे आप कट कर लीजिए। आप चाहो तो इसको ऐसे ही बना सकते हो विदाउट। तो मैंने शर्ट से Storage Bag बनाया हुआ है।
जिप।
शर्ट से जो बटन पट्टी से बनता है ना उसको बंद करना खोलना थोड़ा सा मुश्किल लगता है, थोड़ा सा टाइम लगता है। जिप ज़्यादा ईजी रहता है खोलने बंद करने में। आप नीचे से देखिए ऐसे फोल्ड कर लीजिए, एक बराबर से कट कर लीजिए, क्योंकि जो नीचे का साइड हल्का सा राउंड में होता है तो इसको भी बराबर कर लीजिए। देखिए बिल्कुल बराबर से कट हो गया। ब्लू वाला हमारा बैक साइड है, बाकी दोनों फ्रंट साइड है। दोनों साइड हम जिप को लगा लेंगे। जिप की सीधी साइड अंदर की तरफ रहेगी और इस तरीके से पूरे पे हमको सिलाई लगा लेना है। पलट कर हम टॉप स्टिच नहीं लगाएंगे, सिर्फ सीधी सिलाई लगा लीजिए दोनों साइड से। तो यहाँ पर सिलाई मैंने लगा ली है। अब देखिए मैंने वन इंच की पट्टी ली है, इस पर पलट कर टॉप स्टिच नहीं लगाएंगे, ऐसे ही इसके ऊपर रखते हुए पूरे पर सिलाई लगाना है, क्योंकि जब हम पलट कर टॉप स्टिच लगाते हैं ना तो रफ साइड अंदर की तरफ रह जाता है और जब जिप को खोलते बंद करते हैं तो जिप में फंस फंस के रनर जो है जिप हमारी ख़राब हो जाती है। तो इससे फिनिशिंग आती है। देखिए आप जिप को ऊपर कर लीजिए, इसके बाद आप टॉप स्टिच लगाइएगा, जिप हमारी फिनिश हो जाएगी बिल्कुल अच्छे से, कोई रफ साइड नहीं होगा और Storage Bag हमारा बहुत फिनिशिंग के साथ बनेगा। देखिए टॉप स्टिच लग चुका है। अब इसको पलटकर अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और इस पर भी फिनिशिंग के साथ पूरे पर टॉप स्टिच लगा लेंगे। दोनों साइड मैंने जिप को देखिए लगा लिया है, जिप बहुत फिनिशिंग के साथ लगी है, कोई रफ साइड नहीं है। अब हम डालेंगे इसमें रनर। तो दोनों वायर को मैंने ओपन कर लिया है। रनर का जो राउंड वाला फेस होता है इसके एक होल में एक वायर को, दूसरे होल में दूसरे वायर को, वायर को पकड़ के हल्का सा पुश करेंगे। देखिए रनर हमारा इजीली चला गया। अब देखिए जो दूसरा साइड है पूरा ओपन है, इसको इस तरीके से लॉक कर लीजिए। दोबारा से फिर से इसमें हम डालेंगे रनर। तो दोबारा से भी रनर इंसर्ट हो चुका है। अब हम इसको सेंटर पे ले आएंगे। अब जितनी भी जिप बढ़ी है, वायर निकले हुए हैं, इनको कट कर लेंगे।
एक बराबर कर लीजिए कट करके। इसके बाद क्या करना है, देखिए जिप को टॉप से बिल्कुल नीचे थोड़ा सा लाना है 4.5 इंच पे। तो जो हमारा ये डिस्टेंस है ऊपर जिप वाले साइड में, ये देखिए इंची टेप से मैं मेजरमेंट लेकर दिखा रही हूँ, यहाँ पे ये 4.5 इंच है ऊपर से टॉप पे। दोनों साइड सिलाई लगा लेंगे। जिप को आप 4.5 इंच के डिस्टेंस पे ले आइएगा और फिर दोनों साइड हमें सिलाई लगाना है। अब सारा काम हमें शर्ट से ही करना है, तो शर्ट का कपड़ा तो लिमिटेड है ही, तो क्या करेंगे इस तरीके से देखिए मैं यहाँ पे पट्टियाँ कट कर, तो जहाँ से शर्ट फोल्ड थी वहाँ से मैंने चौड़ी स्ट्रिप निकाल ली है 2.5 इंच की। इसके बाद से उसको एक बराबर कर लेंगे और साइडों से जो कपड़ा निकल रहा है उससे हम सारे रफ साइड को फिनिश करेंगे। देखिए हैंडल को हमें इस तरीके से बना लेना है डबल फोल्ड करके। इसे मैं साइड में रख दे रही हूँ और जितनी भी रफ साइड है अभी दोनों साइड सिलाई लगाया है तो दोनों साइड रफ एजेस को फिनिश कर लेते हैं। दोनों साइड देखिए पाइपिंग लगा ली है मैंने स्ट्रेट पट्टी, रफ साइड फिनिश हो चुके हैं। अब फोर बाई फोर का चारों कॉर्नर बना लेंगे। तो इस तरीके से हमें कॉर्नर बनाने हैं। जहाँ कॉर्नर बनाया है इसी मार्क पे हम इसे कट कर लेंगे। तो देखिए कॉर्नर भी कट हो चुके हैं, इस तरीके का पैटर्न आ चुका है। अब इस तरह खींचते हुए यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगा लेंगे तो इससे हमारा जो है ये कॉर्नर सारे स्टिच हो जाएंगे। तो इस तरीके से चार चारों साइड हमको सिलाई लगानी। देखिए मैंने सिलाई लगा लिया है। अब इसके भी रफ साइड को सिंपल स्ट्रेट पट्टी से फिनिश कर लेंगे। देखिए मैंने सिंपल स्ट्रेट पट्टी से रफ साइड को फिनिश कर लिया है। पलट कर सीधा करेंगे, सारे कॉर्नर्स और साइड्स को अच्छे से बाहर निकाल लेंगे। अब हम बनाएंगे इसके लिए हैंडल। साइड में मैं यहाँ पे मार्क कर देती हूँ। देखिए इस तरीके से फ्लैट करोगे आप, बीच में सेंटर लाइन गई हुई है। तो अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है हैंडल कहाँ पे अटैच करना, तो कपड़े को रखने के बाद भी आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि हैंडल कहाँ पे लगेगा। तो कपड़ा देखिए मैंने निकाला था स्ट्रिप, डबल फोल्ड था, इस तरीके से टू फोल्ड करेंगे और पूरे पर सिलाई लगा लेंगे। दो हैंडल हमारे रेडी हो जाएंगे। दोनों हैंडल तैयार हो चुके हैं। अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और बहुत फिनिशिंग के साथ दोनों पर सिलाई लगा लेंगे। तो दोनों साइड स्टिच कर लीजिए। डिस्टेंस सेम रखिएगा जहाँ पे हमें हैंडल लगाना है, ऐसे ही फोल्ड करके हमें दोनों साइड हैंडल को अटैच कर लेना है।
तो बस है।
अच्छे से पक्का कर लीजिए। हैंडल भी अटैच कर लिया मैंने। देखिए हमारा Storage Bag बन के रेडी हो चुका है।
और इस
इसमें मैंने ज़्यादातर वुलन कपड़े रखे हैं। देखिए जैकेट रख रही हूँ, वुलन प्लाजो थी, स्वेटर, टॉप, सब यही सब रखा है मैंने। तो इसमें अच्छा खासा स्पेस लिया है और ये बहुत प्यारा बना है बैग। तो देखिए कुछ नहीं लगा, सिर्फ एक पुरानी शर्ट लगी। तो अलमीरा में कपड़े इधर उधर बिखरे रहें, इससे अच्छा है आप कपड़ों को ऐसे शर्ट हैं पुराने या पुरानी कुर्ती है तो आप इस तरीके से Storage Bag बनाकर रेडी कर सकते हो। देखिए देखने में भी अच्छे लग रहे हैं और आपके कपड़े भी इधर उधर बिखरेंगे नहीं, ऑर्गेनाइज्ड रहेंगे। तो देखिए ये था बिल्कुल सिंपल सा आइडिया।
तो यहाँ मैंने शर्ट का मेज़रमेंट नहीं बताया है। शर्ट जितनी भी आपके पास जितने साइज़ की है उसमें ही आप इस तरीके के पैटर्न के बैग को बना सकते हो। देखिए तैयार लेंथ है इसकी 11.5 इंच और इसकी विड्थ भी 11 इंच है। यहाँ से यहाँ तक हाइट है इसकी 8.5 इंच। तो इस तरीके से हमारा छोटा क्यूट सा Storage Bag बन के रेडी हो चुका है। तो ये था बिल्कुल सिंपल सा आइडिया। आई होप आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आ जाए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर आ चुके हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जल्दी मिलते हैं एक और यूज़फुल वीडियो के साथ। Thank you.